ठीक है ये भी पढ़ लिया है लेकिन यार अब थकान हो रही है आखे थक रहे हैं लेकिन पढ़ना भी जरूरी है तो अब मैं एक काम करता हूँ इस पेज को मैं सुन लेता हूँ क्यों ना आप इस book को सुन लिया जाए जी हाँ दोस्तों ये possible है कि अगर आप अपनी book को पढ़ते पढ़ते ठक गए हैं तो आप इसका कोई page, paragraph सुन सकते हैं और सुन के recall कर सकते हैं याद कर सकते हैं काफी ज़्यादा important चीज मैं आपको बताने जा रहा हूँ इसके लिए जस्ट आपको आपके phone की need है जस्ट phone से picture क्लिक करके particular page की आप उसको सुन सकते हैं आपका phone आपको पढ़कर सुनाएगा सब क्या से चली बताता हूँ मैं आपको यहाँ पर आपको अपने phone में जाना है और phone में जाने पर आपको Google Play Store में जाना है और एक app यहाँ पर सर्च करनी है जिसका नाम है Google Lens, ठीक है Google Lens आजकल जो नए Android के versions आ रहे हैं उनमें pre-installed app आपको directly मिलती है तो आप direct भी इसको open कर सकते हैं open करते ही यहाँ पर Google Lens का interface इस तरीकी का होता है जिसमें आपकी जो pictures है phone की वो भी आपको show होती है साथ ही साथ आपके पास उपर camera का option आता है जिसमें आप camera को camera पर tap करके आप अपने phone का camera एकसेस करते हैं अब आप camera एकसेस करने के बाद आपको यहाँ पर instruction भी देती है Google Lens की app कि यहाँ ठीक है आप यहाँ पर picture क्लिक कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको जो portion अपनी book का reading करवाना है आप चाहते हैं आपका phone आपको बोल कर सुनाए आप उस portion को उस particular area को आप अपने phone से capture कर लेंगे capture करते ही आप आपके phone में नीचे आपके बास कुछ options आते हैं जिसमें translate, text, search यहाँ पर काफी सारे options होते हैं तो आपको यहाँ पर text पे tap करना है और text पे tap करने के बाद आपके phone ने आपकी book का एक जो picture है वो capture कर लिया है capture करने के बाद यहाँ पर आपके पास options आजाएंगे select all text वगरा के तो यहाँ पर आप जो text आप read करवाना चाहते हैं आप वो select कर सकते हैं और यहाँ पर नीच आपके पास direct option आजाएगा listen का तो आप just listen पे tap करेंगे और आपने जो text select किया हुआ है आप देखेंगे कि वो उसकी reading होना start होगी है इस तरीकी साब अपनी book को सुन सकते हैं और अगर आप ठक गए हैं पढ़ते पढ़ते तो आप अपनी पढ़ाई continue कर सकते हैं और काफी जगह इस feature के यूज ले सकते हैं Google Lens के और भी feature है लगातार मैं वीडियो में आपको बताता रहूंगा वीडियो च्रगाओ और information अच्छे लगी तो like कीजिए share कीजिए ज्यादा सी ज्यादा student तक जिससे कि वो ठके नहीं लगातार कुछ न कुछ सीखते रहें पढ़ते रहें रेस्ट भी करें खेले भी लेकिन जिब जरुत हो कि हाँ ठीक है उन्हें ठकना नहीं लगातार पड़ना है तो जस्ट आप इस ट्रिक का यूज ले सकते हैं मिलता हो मैं नेक्स्ट वीडियो में नहीं जान करेंगे साथ तब तक लिए धन्यवाद जैहल